मैं रोहित कौशिक, आपको परिचे दे ही दिया मैडम में, तिर भी बताना चाहता हूँ मैं तैसीर कंडाहाट, जीना सोलन, गाउं क्यार्टू, कंडाहाट के साथ क्यार को जो रोड जाता हा जी, उस रोड पी मेरे घर है और मैं जो प्राक्रति खेती वो चार-पांच सादों से कर रहा हूँ इसकी जो ट्रेनिंग है मैंने सुभाज पालेकर जी, आप जानते इसके जनुद आता है जीनों ने द्वाईयों की खोज की, जो कि आपको सुवेश जीन भी बताया होगा उन से हमने direct training दिए ती नौनी में तो आपका महिट्रा मंडल क्या कौन साग भी ची मूंatsy रखाय़ किता यहां पर आपको भी बहुत बहुत में चुभाण ने आधे बहुत क्या आप करेंगे प्राक्रति खेती को और आगे करेंगे जैसा कि आपको सुरेज जी ने बताया होगा कि प्राकृतिक खेती है क्या, सबसे पहले तो हमें ख्लियर होना चाहिए कि है क्या, जिसकी तरफ हम जा रहे हैं तो प्राकृतिक खेती एक ऐसी खेती है, जिसमें हम बजार की दोईयों का प्रयोग ना करते हुए कि इसमें प्रयोग करते हैं जैसे आपकी झानियों यहाँ पर रोकल पत्थe होते हैं गय का गूमूतर पाहाड़ी और देशी गय का गूमूतर प्याढ़रिक खेती है कुछ खिती है जिसमें हम कुछ टॉिक लेते हैं डालों से निकलताबवा टॉणिक होता है हमारी खटी लसी होती है इन सबी तरीकों से हमारी साथ आठ तरह की दोईया बनती है और एक दोईया आती है शुरूरा क्यान तक इसो करेंगे कैसे आपने गीज अम्रित करना है, गीज अंसकार करना है, उसके बाद कैसे जीव अम्रित करना है, वो आपको इसके बारे में हमारे साथ बैठें, यह बताएंगे, मैं अपना अनुगाव शेयर करूंगा है, सबसे पहले आपको, कि जब मैंने ये खेती स्टार्ट की, 2017 में, स्टार्टिंग में मुझे भी बड़ी दिखतों का सामना करना है, एक तो जो हमारा फैमली किता, जिसे दादालाई किता बोलते हैं, वो खेती बाड़ी है, इसके इलावा, और काम तो सभी के कोई ना कोई, बिजनस वे से कोई ना कोई जाता ही है, लेकिन जो मेरा मेर काम थ जो जाता जी दोजासतारा की बात है, और फसे लगी थी मटर की, मटर में लगता है रोग पाउडरी मिल्डियो, इसे अंग्रेजी बाशा में पाउडरी मिल्डियो, और हिंदी में हम कहते है सपेद चुमनी रोग, वो एक ऐसा रोग होता है, जिसे हमारा पूरा फल है, जो फली आती है मटर की, वो बिल्कुर्ट खराब हो जाती है, जो पता ही थीपनी रहा तो अपने अच्छोरी एक फली भी खराब हो जाती है, तो इसको मैंने यूट्यूब पे सुभाष पाले करकी टेरिंग से पहने यूट्यूब पे देखा था कि किस तरीके से वो पाउडर पाउडरी वीडियो को हटाते हैं, उसके लिए सिर्फ और सिर्फ मैरे खटी लशी का प्राइब, खटी लशी जतनी पुरानी होगी, जतनी पुरानी से पुरानी खटी लशी होगी, वो बहुत खायदे मिल रहती है, अब मेरा यह मानना भी है, ट्रेक्टिकल किया है, कि अपने खेतों में रहा जी, अभी तक जो रहा है, अभी हाल में जो आपको बताना चाहता हूं कि मैंने लगबग 6,000 प्लांट चमाटर के लगा रखी है, 5000 मैंने शीमनमिट्स लगा रखी है, 6000 प्लांट मेरे पास वाली प्लावत पूल गोबी के थे, 8,000 पौदे मैंने फू इसके लबा जो बड़े उसमें बता रहा हूं यह चीज हैं कि फ्राश्वीन होगी, फ्राश्वीन कम से कम पांच किलो में फ्राश्वीन इस बाल लगाई है, अभी भी लगा रहे, सबसे बड़ी बात आती है प्राक्तिक के जीमें कि आपने इस तरीके से एक जिसे कहते हैं कि एक प्रॉप के बाद प्रॉप रोटेशन, एक फसल है फसल चक्ता, एक फसल आपने लगाई है, दूसरी फसल भी आपने लेगी है, ताकि हमारी जो खेत है, खेत में जो खरपतवार है, घास है वो बीना है, स्पोस्च करो आपने भी टमाटर लगाए है, लगाते हैं मतलब डूरी में करते हैं फूए जमबाल साथ है